तो गाइस आप देख रहे हैं CG04CARZ और आज के वीडियो में एक और कंपैरिजन वीडियो होने वाला है। और ये जो आप अपने स्क्रीन पर जो गाड़ी देख रहे हैं, एक है Tata Harrier adventure plus normal automatic और एक है एडवेंचर प्लस का डार्क एडिशन मैनुअल, 22,24,000 रुपये और ये है 23,09,000 रुपये। दोनों ही गाड़ी में क्या क्या डिफरेंसेस है आज के वीडियो में टोटल देखने वाले हैं। ये अपने ऑटोमेटिक और एक मैनुअल है। बात करें गाड़ी के दोनों ही फ्रंट लुक का, ओवरऑल आप देख सकते हैं सेम है, कोई भी चेंजेस नहीं। इसमें भी आपको कनेक्टेड टेल लैंप्स मिल जाते हैं और इसमें भी आपको मिल जाते हैं। फॉग लैम्प वगैरह सब कुछ मिलेगा विद कॉर्नरिंग लैंप यहाँ पे आपको दिया जाता है। दोनों ही गाड़ी में देख सकते हो सामने से कोई भी आपको चेंजेस ओवरऑल नहीं दिखने वाला है इस गाड़ी में। ठीक, तो चेंजेस क्या दिखने वाला है, यहाँ पे आपको एडास लेवल दोनों ही गाड़ी में नहीं मिलेगा। ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स मिलेगा, ऑटोमेटिक वाइपर मिलेगा, पूरा फ्रंट लुक यहाँ पे आपको ओवरऑल दिया जाता है। फ्रंट में पार्किंग सेंसर और यहाँ पे आपको फ्रंट कैमरा ओवरऑल आपको दिया जाता है। इस गाड़ी की बात कर ले, यहाँ पे भी आपको सब कुछ सेम मिलने वाला है, पार्किंग सेंसर के साथ आपको फ्रंट कैमरा आपको सब कुछ मिलेगा। टाटा के लोगों के साथ ओवरऑल आपको ऐसा कुछ दिया जाता है। डार्क एडिशन में यहाँ पे आपको जो टाटा का लोगो है यहाँ पे थोड़ा सा डार्क मतलब एकदम ग्रेइश टाइप का दिया जाता है और नॉर्मल वाले में यहाँ पे आपको थोड़ा सा सिल्वर कलर वाला आपको दिया जाता है ताकि कॉन्ट्रास्ट जो है मैच हो जाए। और बाकी ग्रिल पैटर्न की बात कर ले, यहाँ पे आपको सिल्वर इस फिनिश का पूरा पैटर्न दिया जाता है, सिल्वर टोन का यहाँ पे आपको थोड़ा गार्निशिंग किया जाता है। बट डार्क एडिशन में पूरा ब्लैक आपको दिया जाता है, कोई भी आपको सिल्वर का नहीं मिलने वाला है। बात कर लेते हैं इसके विड्थ की, 17-18 mm का यहाँ पे आपको इस गाड़ी का ओवरऑल विड्थ मिलने वाला है। भाई गाड़ी तो अच्छी खासी बड़ी है, चौड़ाई भी है मज़ेदार, कोई भी ऐसा दिक्कत नहीं है। बात कर लेते हैं एडवेंचर प्लस के डार्क एडिशन के मॉडल्स में, ये ऐसा वाला आपको टॉप मॉडल वाला एलॉय व्हील मिलेगा जिसका प्रोफाइल यहाँ पे आपको ऐसा कुछ देखने को मिल जाता है। 19 इंच का मिलेगा, 245 55 R19 यहाँ पे आपको दिया जाता है। चारों व्हील आपको डिस्क ब्रेक मिलेगा, ABS CBD ESP, 6 airbag आपको टोटल मिलने वाला है। यहाँ पे आपको डार्क एडिशन का प्रॉपर बैजिंग आपको ऐसा कुछ दिया जाता है। ORVM indicator के साथ आपको 360 degree camera, retractable, foldable, adjustable overall आपको मिलने वाला है। 80 में आपको ऐसा कुछ अलॉय व्हील मिलता है। कैसा वाला, थोड़ा सा गंदा है, माफ़ी चाहूँगा, बट यहाँ पे आपको मिलेगा 235 60 R18 का अलॉय व्हील मिलेगा। और यहाँ पे आपको हाइपर व्हील टाइप का दिया जाता है, अलॉय व्हील नहीं, यहाँ पे आपको हाइपर व्हील वाला सिस्टम मिलने वाला है। मुझे वो वाला अलॉय व्हील ज़्यादा समझ आता है तो वो बेटर है, कोई भी ऐसा दिक्कत नहीं। ये भी दिखने में उतना मज़ा नहीं आता, पर ये भी अलॉय व्हील वाला ही पूरा आपको फील देने वाला है। Disc brake, ABS, CBD, ESP दोनों साइड आपको harrier की बैजिंग मिलने वाली है। इसमें भी आपको 360 डिग्री कैमरा और रिट्रैक्टेबल, फोल्डेबल सब कुछ ओवरऑल मिलने वाला है। यहाँ पे आपको मिल जाता है 50 लीटर का डीजल टैंक, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। DF का ऑप्शन है, अब टाटा ने पीछे कर दिया, सामने नहीं किया है। बात कर लेते हैं दोनों गाड़ी का इंजन। 2 लीटर का कैरोटेक डीजल इंजन जो कि निकालता है 170 bhp और निकाल के देगा 350 Nm तक का टॉर्क आपको ओवरऑल निकाल के देगा, कोई भी दिक्कत नहीं है। पावर चाहे मैनुअल ले ऑटोमेटिक ले, कोई भी ऐसा दिक्कत नहीं है। एडास वाला जो वो भी मॉडल है कि यहाँ पे आपको इसमें मिल जाता है। इसके बाद इसके नीचे वाले में एडास सिस्टम नहीं मिलेगा, बट इस वाले वेरिएंट से एडास वाला सिस्टम चालू हो जाता है। अगर उसकी आपको नीड है तो आप वाला मॉडल कंसिडर कर सकते हैं। तो भाई दोनों गाड़ी का रियर लुक आप देख सकते हो, ऐसा कुछ आपको क्या बल्कि लुक मिल रहा है। कौन सा ज़्यादा बेटर लग रहा है आप मेरे को एक बार बताना। ये देख सकते हो यहाँ पे आपको LS connected tail lamp आपको मिल जाता है, रिवर्स कैमरा, दो पार्किंग सेंसर, व्हाइट और ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन ना मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद आता है as compare to dark edition भी आप देख सकते हो। बहुत लोग बोलेंगे कमेंट सेक्शन में कि डार्क एडिशन ज़्यादा बेटर है, बट यहाँ पे आप देख सकते हो व्हाइट और ब्लैक कलर के कॉम्बिनेशन के साथ ये जो आपको कनेक्टेड टेल लैम्प मिल रहा है, क्या प्यारा लग रहा है। harrier की बैजिंग मिल जाती है, रिवर्स कैमरा और यहाँ पे पार्किंग सेंसर मिलेगा। टॉप मॉडल में आपको जाएंगे तो यहाँ पे आपको इलेक्ट्रिक टेल गेट दिया जाता है, बट इस वाले मॉडल में नहीं दिया जाता है। ठीक, टॉप मॉडल में आपको प्रॉपर इलेक्ट्रिक टेल गेट मिलेगा, इस वाले मॉडल में नहीं मिलेगा। यहाँ पे आपको 400 प्लस यहाँ पे आपको ऐसा कुछ बूट स्पेस दिया जाता है, ऐसा कुछ आप देख सकते हैं। कोई भी सब वूफर का यहाँ पे आपको सिस्टम दिया जाता है। JBL का यहाँ पे आपको सब वूफर वाला सिस्टम मिलेगा, इसके नीचे वाले वेरिएंट्स में आपको नहीं दिया जाता है। विद पार्सल ट्रे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया, 3 से 4 किलो 5 किलो तक का मैक्सिमम वेट आप इससे कैरी आउट कर सकते हैं। बात कर लेते हैं उस वाले डार्क एडिशन की, तो यहाँ पे आपको डार्क एडिशन में भी कोई भी इलेक्ट्रिक टेल गेट नहीं मिलने वाला है। ठीक है, ये हमने देखा। बट यहाँ पे अब सब वूफर मिलता है क्या? इस वाले वेरिएंट में आपको सब वूफर नहीं मिलेगा, मतलब कि मैनुअल वाले वेरिएंट में आपको सब वूफर नहीं मिलेगा। 60-40 स्प्लिट जो है दोनों ही गाड़ी में आपको ऑफर किया जाता है। ठीक, हमने डिफरेंस देखा इस गाड़ी के अलावा और इस गाड़ी के अलावा, बाकी फ्रंट से रियर से कोई भी चेंजेस नहीं है। लेकिन यहाँ पे आपको सब वूफर इस गाड़ी में आपको ऑफर नहीं किया जाता, उस गाड़ी में आपको सब वूफर ऑटोमेटिक वाले में ऑफर किया जाता है। बाकी ऐसा और मेरे को ऐसा कोई भी डिफरेंसेस नहीं लगा। बात करें तो wiper, defogger, high mount stop lamp, shark fin antenna, दोनों गाड़ी में आपको रूफ रेल्स मिल जाता है। बाकी ये रियर लुक तो उसमें भी देखा, वोकल फॉर लोकल की badging, shark fin antenna, roof rails, दोनों गाड़ी में डार्क कलर का रूफ रेल्स दिया जाता है, ऐसा कोई भी दिक्कत नहीं है। अब चलते हैं मेन गाड़ी के इंटीरियर की ओर, पहले इस गाड़ी का कंसिडर करते हैं। ठीक, इस गाड़ी में आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, तो कोई भी दिक्कत नहीं है। रिक्वेस्ट सेंसर मैंने दबाया और गाड़ी को मैंने ओपन किया, ज़्यादा नहीं करूँगा ताकि इस गाड़ी में स्क्रैच ना आए। ठीक, बाकी सॉफ्ट टच की बात कर लेते हैं, इस गाड़ी में आपको ओवरऑल सॉफ्ट टच मिलेगा। ट्राई एरो ब्रिम्स के पूरा 3D texture के साथ आपको दिया जाता है, परफोरेटेड वाला। कोई भी इलेक्ट्रिक यहाँ पे आपको सीट्स नहीं मिलेगा, यहाँ पे वेंटिलेटेड वाला सीट्स नहीं आपको ऑफर किया जाता है। लेदर जरूर से दिया जाता है, पूरा गाड़ी में आपको सॉफ्ट टच जरूर से ऑफर किया जाता है। पुश स्टार्ट स्टॉप बटन, थोड़ा सा कार्बनिश वाला फिनिशिंग यहाँ पे आपको देने की कोशिश की गई है। ठीक, ऐसा कुछ आपको पूरा सॉफ्ट टच का फील कहीं भी आपको नहीं छोड़ा गया है, ताकि आपको सॉफ्ट टच का फील ना मिले। इसमें इंटीरियर में बात कर लेते हैं, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल जरूर से मिलेगा, एम्बिएंट लाइट के साथ आप देख सकते हैं ऐसा कुछ, बट यहाँ पे आपको dual zone automatic climate control नहीं मिलेगा, सिंगल जोन मिलेगा। ये आपका फैन स्पीड कम करने के लिए या आपका टेम्परेचर बढ़ाने के लिए, कम करने के लिए, ऐसा कुछ आप देख सकते हैं। प्रॉपर आपको 360 डिग्री कैमरा आपको दिया जाता है। सिल्वर फिनिशिंग का थोड़ा यहाँ पे गार्निशिंग दिया गया है। एडवेंचर प्लस में यहाँ पे आपको डार्क एडिशन वाले मॉडल में 10.25 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलने वाला है। क्लस्टर की बात कर ले तो पूरा आपको दिया जाता है डिजिटल क्लस्टर 10.25 इंच का सेम आपको दिया जाता है। एडजस्टमेंट यहाँ पे आपको इस गाड़ी में टिल्ट और टेलीस्कोपिक दोनों ही मिलने वाला है, 4 स्पोक स्टीयरिंग के साथ। और कोई भी एडास सिस्टम यहाँ पे आपको नहीं मिलेगा, क्रूज कंट्रोल मिलेगा, सारे मीडिया के controls, voice commander controls. Top model में जाएंगे तो ड्राइवर के लिए यहाँ पे आपको एक नी एयरबैग एड ऑन हो जाता है। 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन आप देख सकते हैं। एक और चीज़ मैं आपको डिफरेंस बताऊंगा, यहाँ पे जो आप ड्राइव सिलेक्टर देख रहे हो उस गाड़ी में ऑटोमेटिक में अलग मिलता है और इसमें अलग मिलता है। इसमें आपको डिस्प्ले वाला नहीं मिलेगा, ऑटोमेटिक में जाएंगे तो आपको डिस्प्ले वाला ऑफर किया जाता है। स्पोर्ट्स मोड और इकोनॉमी मोड ऐसा कुछ आप देख सकते हैं, वायरलेस चार्जर के साथ, USB socket और टाइप सी सॉकेट 45 वोल्ट वाला यहाँ पे आप ऐसा कुछ देख सकते हैं। इस गाड़ी में एक चीज़ अच्छा लगा, इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक दिया जा रहा है, ऐसा कुछ आप देख सकते हैं। ठीक, सॉफ्ट टच के साथ आर्मरेस्ट यहाँ पे भी आपको पूरा कूल वाला आर्मरेस्ट मिलता है और चार्जिंग वाला पूरा सेटअप यहाँ पे आपको मिलता है। कप होल्डर यहाँ पे आप ऐसा कुछ देख सकते हैं। ठीक, ग्लव बॉक्स की बात कर लेते हैं, डीप है काफ़ी बढ़िया, कोई भी ऐसा दिक्कत नहीं है। कूल वाला फीचर यहाँ पे आपको नहीं दिया जाता, टॉप मॉडल में आपको वो चीज़ मिलेगा। ठीक, ये हमने देखा ऐसा कुछ पूरा टॉप मॉडल का मज़ा। यहाँ से आप सारा कुछ क्लस्टर जो है चेंज कर सकते हो, ऐसा कुछ अभी फ़िलहाल मैं नहीं कर रहा हूँ। तो ये पूरे कंट्रोल्स हैं, यहाँ पे आपको जब ट्रिप ए ट्रिप बी देखना है, रेंज देखना है, सब कुछ यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हो। कैमरे की क्वालिटी आप देख सकते हो, नो डाउट कोई भी दिक्कत नहीं है। अब चलते हैं इस गाड़ी के रियर की ओर। गाड़ी में आपको नॉर्मल वाला हेडरेस्ट मिलेगा, टॉप मॉडल में जाएंगे तो या फिर इस वाले मॉडल में जाएंगे तो ये आपको ऐसा कुछ थोड़ा बड़ा मिलता है। ठीक, आर्मरेस्ट पूरा आपको मिलेगा, सॉफ्ट टच, तीनों पैसेंजर के लिए सीट बेल्ट और एसी वेंट इस साइड दिया जाता है। कर्टन्स भी आपको डोर्स में प्रोवाइड किए जाते हैं। इसका जो फील है पैनोरामिक सनरूफ है और जैसे आप खोलेंगे तो केबिन स्पेस आपको बहुत ज़्यादा एयरी हो जाएगा। ठीक, रियर से आप देखेंगे तो फ्रंट केबिन ऐसा कुछ आपको दिखता है। ठीक, और स्पीकर की बात करें तो 4 स्पीकर और 2 ट्विटर का यहाँ पे आपको सेटअप दिया जाता है। 4 ट्विटर का यहाँ पे आपको सेटअप नहीं मिलेगा। और रियर के लिए जो चार्जिंग सेटअप यहाँ पे आपको ऐसा कुछ दिया जाता है। ये हमने देखा इस गाड़ी का। अब चलते हैं इस गाड़ी में। तो भाई अब आ जाते हैं मेन ऑटोमेटिक वाले वेरिएंट में। ऑटोमेटिक में क्या डिफरेंसेस आपको मिलता है, हमने तो उस गाड़ी का देख लिया, लेकिन इस गाड़ी में आपको पहला जो डिफरेंस आपको दिखा रहा हूँ, सॉफ्ट टच यहाँ पे मिलेगा, टेक्सचर भले थोड़ा सा अलग होगा, लेकिन यहाँ पे आपको वेंटिलेटेड सीट्स और मेमोरी फंक्शन सीट 3 लेवल तक का मिलता है। ये एक डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा 23,09,000 में, और वो आपको मिलेगा कितना, 22,24,000 में। नहीं, इसका जो डार्क एडिशन में जाएंगे तो आपको मिलेगा 23,64,000 रुपये। को करते हैं फिलहाल स्टार्ट। ठीक, जैसे मैं बटन दबाऊंगा तो सीट जो अपने आप ऑटोमेटिक एडजस्ट हो जाएगा।
फिलहाल के लिए सेट नहीं है तो इस वजह से नहीं हुआ, बट यहाँ से आप सेट करके रखेंगे ना तो ऑटोमेटिक जो है जैसे आप बैठे, Okay ठीक, कोई दिक्कत नहीं।
Fuel level is low. Please check.
तो फिलहाल के लिए अपन इस गाड़ी में समझते हैं कि इसमें आपको मिलता है क्या क्या है। सबसे पहले अगर बात कर ले, इस गाड़ी में आपको ऐसा कुछ dual zone automatic climate control आपको ऑफर किया जाता है, उस गाड़ी में आपको नहीं मिल रहा था। देख सकते हैं जो कि मैंने आपको डिफरेंसेस बताया था। ड्राइव सिलेक्टर वाला डिस्प्ले के साथ मिलेगा, economy mode, normal mode, city mode, mud terrain सब कुछ आपको दिया जाता है। और हिल डिसेंट कंट्रोल आपको इस गाड़ी में मिलता है, उस गाड़ी में आपको नहीं मिलता। ठीक, वायरलेस चार्जर, एसी को फिलहाल कर देते हैं चालू। फिलहाल एसी चालू नहीं था, फैन स्पीड चालू था, पता नहीं चल रहा था। ठीक है, यहाँ पे आपको ऐसा कुछ देख सकते हैं, वायरलेस चार्जर, USB socket, 45 volt का टाइप सी, और यहाँ पे आपको आर्म रेस्ट में विद कूलिंग वाला ऐसा कुछ आपको दिया जाता है। चार्जिंग सॉकेट वाला पूरा सिस्टम आपको मिलेगा। कप होल्डर में ऐसा कुछ space, electronic parking brake, 6 speed, और यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिलेगा विद ऑटोमेटिक पार्किंग होल्ड वाला सिस्टम के साथ। कोई भी एडास वडास वाला सिस्टम नहीं है। टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक इसमें भी एक चीज ऐड हो जाता है क्योंकि ऑटोमेटिक है। पैडल शिफ्टर यहाँ पे आपको ऐड हो जाते हैं, और यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स, ऑटोमेटिक वाइपर ऐसा कुछ दिया जाता है। एम्बिएंट लाइट इस गाड़ी में भी आपको मिल जाता है। और वही है, थोड़ा सा कुछ कुछ चीज़ें अपग्रेड हो जाती है तो यहाँ पे आपको बहुत सारा फील जो है मज़ा अलग मिल जाता है। ठीक, सिंक करने का ऑप्शन है। 12.3 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम इस गाड़ी में आपको मिलेगा, उसमें आपको मिलता है 10.25 का, जो कि फील एंड टच रेस्पॉन्स जो देखने में जो है फील जो है काफ़ी बढ़िया मिल जाता है। LED वाला डिस्प्ले के साथ, Android Auto, Apple CarPlay, JBL के सराउंड सिस्टम के साथ ये आपको ओवरऑल मिलता है। 6 एयरबैग, ABS, ABD overall आपको मिल जाता है। 4 स्पीकर विद सब वूफर, और यहाँ पे आपको 4 ट्विटर का ऑप्शन मिल जाता है। और बाकी क्लस्टर वस्टर सब कुछ वही है, कोई भी ऐसा चेंजेस नहीं है। और जैसे कि हमने देखा तो यहाँ से आप चेंजेस वगैरह कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऐसा कुछ top model वाला आपको हेडरेस्ट मिलेगा, पैनोरामिक सनरूफ उसमें भी आता है, ऐसा कोई भी दिक्कत नहीं है। और ये चीज़ काफ़ी बढ़िया आपको मिल जाता है। और दो ही मिलेगा, सेंटर के लिए यहाँ पे आपको नहीं दिया जाता है। आर्म रेस्ट के साथ तीनों पैसेंजर के लिए सीट बेल्ट, लेग रूम का जो कोई भी दिक्कत नहीं है भाई, यहाँ पे आपको भर भर के लेग रूम मिलने वाला, बड़ी गाड़ी है, कोई भी ऐसा दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आपको भर भर के स्पेस दिया जाता है और ऐसा कुछ मिलता है। कर्टेंस की बात कर लेते हैं, कर्टेंस यहाँ पे आपको ऐसा कुछ उस गाड़ी में भी था और इस गाड़ी में भी आपको ऑफर किया जाता है। देखो बहुत लोग जो है इस गाड़ी का एलॉय व्हील पसंद नहीं आएगा, इस गाड़ी का एलॉय व्हील पसंद आएगा, तो आपको अपने हिसाब से कंसिडर करना है। प्राइस पॉइंट है 22,24,000 रुपये, 23,09,000 रुपये ऑटोमेटिक में जाएंगे, तो ज़्यादा कुछ डिफरेंसेस नहीं है। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल एक ऐड हो गया, इंफोटेनमेंट सिस्टम जो साइज थोड़ा बड़ा हो गया, पीछे का जो रियर इंटीरियर है वहाँ पे हेडरेस्ट जो चौड़ा वाला मिल जाता है। और यहाँ पे आपको ड्राइव सेलेक्टर डिजिटल वाला मिलता है, मतलब डिजिटल यहाँ पे आपको पूरे स्क्रीन में दिखता हुआ मिलेगा। और बाकी इसमें बात कर लेते हैं, ऐसा सब कुछ वही है। और एलॉय व्हील इसमें आपको बढ़िया वाला मिल जाता है, top model वाला 19 इंच का, इसमें आपको मिलेगा 18 इंच का। बाकी सारे फीचर्स ऑलमोस्ट सेम है, कोई भी ऐसा दिक्कत नहीं है। इंफोटेनमेंट सिस्टम यहाँ पे आपको छोटा वाला दिया जाता है। होप करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया। कौन सा गाड़ी आपको समझ आया एक बार कमेंट सेक्शन में मुझे बताना। मिलते हैं एक और ऐसे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।